Mesh Rashi April 2022 में शनि और गुरु करेंगे कमाल, आपको कर सकते हैं माला माल। मित्रों नमस्कार, Nav Gyan Jyotish चैनल आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता है। मित्रों April 2022 में शनि महाराज और मंगल महाराज दोनों ही दसम भाव में शुरुआत में विराजमान रहेंगे। हालांकि 7 अप्रैल 2022 को आपके जो लग्नेश मंगल देव हैं वो ग्यारहवें भाव में विराजमान हो जाएंगे। शनि अपनी ही राशि में विराजमान है, ये मंथ के लास्ट में कुंभ राशि में गोचर करेंगे, लेकिन बहुत शुभ रिजल्ट आपको इस पूरा माह मिलने वाले हैं। सबसे पहली चीज़, यदि आपकी मेष लग्न है या मेष राशि है तो इस माह धन के लिए बहुत ही अच्छे अवसर आपको मिलते रहेंगे। गुरुदेव बृहस्पति ये एकादश भाव में विराजमान हैं, साथ ही साथ वहाँ पर शुक्र महाराज भी विराजमान हैं, जिनकी कृपा से आर्थिक स्थिति आपकी काफ़ी मजबूत पूरा माह बनी रहेगी। आप नौकरी करते हैं तो भरपूर मात्रा में लाभ होगा और इसके अलावा अगर व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो बहुत सुंदर योग बना हुआ है। इस अप्रैल 2022 में आप नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। यदि आप पहले से ही व्यापारी हैं तो भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपको भरपूर लाभ होगा। अगर बात करें वैवाहिक जीवन की तो समय बहुत ही उत्तम चल रहा है, किंतु ये ध्यान रखिएगा शुक्र महाराज आपके लाभ भाव पे बैठे हुए हैं तो अनावश्यक प्रेम प्रसंगों से आप दूर रहेंगे, तभी आपको भरपूर मात्रा में सफलता मिलेगी। और जो प्रेमी जोड़े हैं उनके लिए भी यह माह बहुत अच्छा रहने वाला है। प्रेम का आप इजहार कर सकते हैं, लव लाइफ आपकी सेटल हो जाएगी। ऐसे योग इस पूरा माह बने रहेंगे। विद्यार्थियों की यदि बात करते हैं तो विद्यार्थियों के लिए समय की चाल वैसे तो अच्छी है, लेकिन भटकाव भी कहीं ना कहीं आपके अंदर रहेगा, क्योंकि शुक्र की दृष्टि आपके बुद्धि स्थान पे है। तो ऐसे में आपका रुझान अपोजिट सेक्स की तरफ अधिक रहेगा, तो भटकने से बचिए। और यदि भटकाव आप अनुभव कर रहे हैं तो आप कोशिश करें कि एक बार सूर्य महाराज के दर्शन करने के बाद ही दिन की शुरुआत करें। बाकी भाग्य का पाया भी आपका काफ़ी मजबूत चल रहा है, जो कि पूरा माह बहुत अच्छा रहेगा। मंगलदेव ये एकादश भाव में विराजमान हो जाएंगे, तो मंगलदेव की भी अपार कृपा आपको मिलेगी। कहने का मतलब ये है लाभ की स्थितियां और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगी। जो जातक यात्राएं करना चाहते हैं, बहुत सुंदर समय है, आप यात्राएं कर सकते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के व्यापारी हैं तो भी आप यात्रा करिए, आपको लाभ होगा। अगर आप धार्मिक यात्रा करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी समुचित मात्रा में कहीं ना कहीं बेनिफिशियल रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।
बात करें अगर स्वास्थ्य की तो पूरा माह स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है, कहीं पर कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आ रही है। थोड़ी परेशानी एक अवश्य हो सकती है कि आपके लग्न के दोनों तरफ पापी ग्रह विराजमान हैं, एक तरफ सूर्य बैठे हुए हैं, दूसरी तरफ राहु। तो यदा कदा रविवार के दिन और बृहस्पतिवार के दिन आपके नेत्रों में पीड़ा हो सकती है, इसके प्रति आप सतर्क रहिएगा। यदि कोई दिक्कत होती है तो चिकित्सक की परामर्श लीजिएगा। वैसे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि लग्नेश काफ़ी मजबूत स्थिति में इस माह रहने वाले हैं। जिन लोगों के संतान नहीं है उनको संतान प्राप्ति हो सकती है। ऐसे योग भी यह माह अप्रैल 2022 मेष राशि वालों के लिए दर्शाता है। और यदि आपके संतान पहले से है, कोई वैचारिक मतभेद चल रहे थे तो वह भी इस माह निश्चित ही दूर हो जाएंगे। परिवार का भरपूर मात्रा में सहयोग मिलता दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा पूरे माह आपके अंदर एक पॉजिटिविटी बनी रहेगी, एनर्जी लेवल आपका बढ़ा रहेगा। बहुत अच्छा समय इस पूरा माह आपके लिए रहने वाला है। प्रत्येक काम में आप सफल होंगे। थोड़ा एक चीज़ ध्यान रखिएगा, वाणी पर आप नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि वाणी दोष बना हुआ है। तो बॉस, उच्च अधिकारियों से, परिवार से जो भी बातचीत करिएगा थोड़ा संभल करके चलिए करिएगा, वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, अन्यथा परिवार से मतभेद हो जाना और कहीं ना कहीं नौकरी में थोड़ी बॉस वगैरह से मतभेद हो जाना, इस तरीके के योग बने हुए हैं। बाकी समय बहुत अच्छा है, जो करना चाहते हैं कर डालिए, ऐसा समय बार बार नहीं मिलता है। अंत में अगर बात करें उपाय की, तो यदि आपकी मेष लग्न या मेष राशि है तो हनुमान जी के दर्शन करना, हनुमान जी के मंत्रों का जप करना सर्वोत्तम उपाय रहता है। और यदि आपकी मंगल की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो आप कोशिश करें कि जब शुरू सुबह उठते हैं तो सबसे पहले धरती माँ के पैर छुएं, उसके बाद दिन की शुरुआत करें, सभी काम आपके बनते चले जाएंगे। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सार्वजनिक प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल अगली राशि की चर्चा के साथ मिलते हैं। नमस्कार।